पनीर और मक्खन के साथ साथ अब चीज़ का चलन भी बढ़ गया है। बाजार में ऐसी कई डिश मिलती हैं जिसमें चीज़ का इस्तेमाल किया जाता है। कुछ लोग तो एक्स्ट्रा चीज़ के दीवाने हैं, वहीं घर में बनने वाले खाने पीने के सामान में भी चीज़ का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होने लगा है। संभव है कि आप भी चीज़ खाने वाले शौकीनों की लिस्ट में शामिल हो, लेकिन परेशानी तब और बढ़ जाती है जब मार्केट में जाकर चीज़ को खरीदना होता है, क्योंकि मार्केट में आपको अलग-अलग वैरायटीज़ की चीज़ देखने को मिल जाती है जिनके बारे में शायद हमें इतना आइडिया नहीं होता है। ऐसे में दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच ऐसे डिफरेंट चीज़ के बारे में दोस्तों, जो कि आप अपने घर पर लाकर यूज़ कर सकते हो दोस्तों, साथ ही इनके हेल्थ बेनिफिट्स को भी ले सकते हैं। नमस्कार और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Daily Product Comparison पर। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अलग-अलग कंपनियों के द्वारा बनाई जाने वाली डिफरेंट फाइव चीज़ के बारे में दोस्तों। साथ ही इन्हें हम रिव्यू करेंगे और करेंगे कंपेयर, जिससे कि आप भी ये जान पाएं कि दोस्तों आपके लिए कौन सा चीज़ बेस्ट है और किस चीज़ में दोस्तों आपको क्या बेनिफिट देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हैं इन बेनिफिट्स के बारे में, इन वेराइटीज़ के बारे में, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हमारे साथ वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। साथ ही दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया then do subscribe to the channel, जिससे कि दोस्तों आने वाली वीडियोस भी आपको मिलती रहें और आप जुड़े रहें हमारे चैनल Daily Product Comparison के साथ। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं कौन सी हैं वो टॉप फाइव डिफरेंट चीज ब्रांड्स और क्या आपको डिफरेंस और सिमिलरिटीज आपको देखने को मिलती हैं इनमें। आज जो दोस्तों हमने टॉप फाइव चीज़ लिए हैं उनमें शामिल है plain process cheese, flavoured cheese, mozzarella cheese और पेरी पेरी चीज़। इसके अलावा दोस्तों हम बात करेंगे शेडुअर चीज़ के बारे में। दोस्तों अगर हम बात करें कौन सी वो कंपनियां हैं जो इन सभी चीज़ को प्रिपेयर करती हैं या दोस्तों बनाती हैं, तो इनमें शामिल है दोस्तों प्लेन चीज़ या प्रोसेस चीज़ आपको देखने को मिलता है amul प्लेन का, यानी कि दोस्तों जो बेस्ट कंपनी की हम बात करें तो amul का दोस्तों जो प्लेन चीज़ आता है वो बहुत ही अच्छा होता है। उसके अलावा दोस्तों फ्लेवर्ड चीज़ की हम बात करें तो Mother Dairy का दोस्तों आप फ्लेवर्ड चीज़ ले सकते हैं। मोज़रेला चीज़ की दोस्तों हम बात करें Britannia का आप ले सकते हैं, पेरी पेरी चीज़ आप ले सकते हैं अगेन Mother Dairy का। वहीं दोस्तों शेडुअर चीज़ आप ले सकते हैं Britannia का। तो दोस्तों इस तरह से ये कंपनियां इन चीज़ें को प्रिपेयर करती हैं जो कि बहुत ज़्यादा परचेज किए जाते हैं मार्केट में। अगर दोस्तों हम बात करें इनके क्वांटिटी या वेट के बारे में दोस्तों, तो प्लेन चीज़ दोस्तों आपको amul का मिल जाता है 200 ग्राम एट जस्ट रुपीज़ 110, यानी एक सौ दस रुपये में दोस्तों 200 ग्राम का यहाँ पर आपको प्लेन चीज़ मिल जाता है amul का। इस तरह दोस्तों अगर हम बात करें फ्लेवर्ड चीज़ की Mother Dairy के, तो दोस्तों यहाँ पर 200 ग्राम आपको मिल जाता है एक सौ दस रुपये में। मोज़रेला दोस्तों Britannia का आपको मिल जाता है 200 ग्राम एक सौ पचास रुपये में। पेरी पेरी चीज़ दोस्तों Mother Dairy का आपको मिल जाता है 200 ग्राम एक सौ दस रुपये में। और वहीं दोस्तों शेडुआ चीज़ आपको मिल जाता है Britannia का 200 ग्राम एक सौ पचपन रुपये में। तो इस तरह दोस्तों आपको ऑलमोस्ट सेम ही रेंज में ये आपको देखने को मिल जाते हैं बिटवीन 110 टू 150। तो इस तरह से दोस्तों आपको 200 ग्राम पाउच मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों और भी क्वांटिटी यहाँ पर आपको मिल जाती हैं, जैसे कि दोस्तों आपको ये सभी पैकेट मिल जाते हैं 200 ग्राम, 400 ग्राम, 500 ग्राम में आपको मिल जाते हैं।
पेरी पेरी चीज़ दोस्तों आपको 200 ग्राम में ही देखने को मिलता है। उसके अलावा दोस्तों फ्लेवर चीज़ की अगर हम बात करें तो ये आपको 200 ग्राम 400 ग्राम में देखने को मिल जाता है। amul दोस्तों प्लेन चीज़ आपको यहाँ पर वन के तक देखने को मिल जाता है, यानी 200 ग्राम 500 ग्राम और वन के वहीं दोस्तों अगर हम शडुआ चीज़ की बात करें तो ये आपको 100 ग्राम 200 ग्राम और 480 ग्राम में देखने को मिल जाता है। अब कौन सी दोस्तों वो कंपनियाँ हैं जो इन सभी चीज़ को मैन्युफैक्चर करती हैं, या हम कहें दोस्तों इन ब्रांड्स को मैन्युफैक्चर करने वाले वो कौन सी कंपनियाँ हैं जो इन्हें मैन्युफैक्चर करने का काम करती हैं? तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें amul की, तो amul के प्रोडक्ट को दोस्तों मैन्युफैक्चर करते हैं कायरा यूनियन। इसी तरह दोस्तों अगर हम बात करें Mother Dairy की, तो दोस्तों Mother Dairy के प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करते हैं national dairy development board. Britannia के दोस्तों प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करते हैं Britannia इंडस्ट्रीज लिमिटेड। तो दोस्तों ये वो कंपनियां हैं जो कि अपने प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करती हैं या करवाती हैं डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू। तो जैसे कि आपने जाना दोस्तों ये वो कंपनियां हैं जो कि मैन्युफैक्चर करती हैं। सभी दोस्तों आपको ये प्रोडक्ट ईजिली ऑनलाइन ऑफलाइन मिल जाते हैं, बहुत ईजिली दोस्तों एक्सेसिबल हैं। चाहे तो आप अपने पास के स्टोर से परचेज कर सकते हैं, सुपर मार्केट से परचेज कर सकते हैं, ग्रॉसरी स्टोर से परचेज कर सकते हैं। तो ईजिली दोस्तों एक्सेसिबल हैं ये सभी प्रोडक्ट जिनको आप ईजिली परचेज कर सकते हैं। नहीं तो आप इन्हें ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं इनकेस दोस्तों वहाँ पर अवेलेबिलिटी ना हो आपकी लोकेलिटी में। इसके बाद दोस्तों आता है सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, वो होता है इंग्रेडिएंट का। क्या क्या इंग्रेडिएंट दोस्तों आपको देखने को मिलते हैं जब आप इन्हें परचेज करते हैं, या दोस्तों इनका फॉर्मेशन जो है वो किन किन इंग्रेडिएंट से मिलकर बना होता है, तो ये जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है क्योंकि हेल्थ बेनिफिट दोस्तों आपको इंग्रेडिएंट से ही देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों अगर हम इनके इंग्रेडिएंट की बात करें तो सबसे पहले दोस्तों अगर हम बात करें amul प्लेन प्रोसेस चीज़ की, तो यहाँ पर दोस्तों फैट जो है वो ट्वेंटी सिक्स परसेंट देखने को मिलता है, मॉइस्चर होता है दोस्तों फोर्टी फाइव परसेंट, प्रोटीन यहाँ पर बीस परसेंट होते हैं और एडिड सॉल्ट आपको देखने को मिलता है टू पॉइंट फाइव परसेंट। इसी तरह दोस्तों अगर हम बात करें फ्लेवर्ड चीज़ की, तो यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलता है चीज़, वाटर, मिल्क सॉलिड आपको देखने को मिलते हैं, सीजनिंग और कॉन्डिमेंट आपको देखने को मिलते हैं थ्री परसेंट। इसके अलावा आपको देखने को मिलते हैं onion, garlic, black pepper, rosemary, iodise salt आपको देखने को मिलता है। कुछ प्रिजर्वेटिव होते हैं जो कि प्रोडक्ट को लंबे समय तक बनाए रखते हैं, यूजफुल रखते हैं। एसिडिटी रेगुलेटर और शुगर आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। इसी तरह दोस्तों अगर हम बात करें मोज़रेला चीज़ की, तो दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलता है mozzarella cheese, water, iodise salt, acidity regulator आपको देखने को मिलते हैं कुछ प्रिजर्वेटिव जो कि प्रोडक्ट जो कि प्रोडक्ट को लंबे समय तक यूजफुल रखते हैं। पेरी पेरी चीज़ की दोस्तों अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको चीज़ देखने को मिलता है, वाटर, मिल्क सॉलिड फॉर्म में यहाँ पर देखने को मिलता है, सीजनिंग एंड कॉन्डिमेंट्स आपको देखने को मिलते हैं थ्री परसेंट। पेरी पेरी दोस्तों इमल्सीफायर आपको देखने को मिलता है, आयोडाइज सॉल्ट यहाँ पर होता है, स्टेबलाइजर होते हैं, प्रिजर्वेटिव होते हैं और इसके अलावा दोस्तों आपको देखने को मिलते हैं एसिडिटी रेगुलेटर और शुगर। तो दोस्तों ये कुछ इंग्रेडिएंट आपको देखने को मिलते हैं इस प्रोडक्ट में। लास्ट में दोस्तों अगर हम बात करें शेडुआ चीज़ की, तो दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलता है cheese, water, milk solid form में देखने को मिलता है, आयोडाइज सॉल्ट होता है, प्रिजर्वेटिव होते हैं और होते हैं दोस्तों एसिडिटी रेगुलेटर। तो ये दोस्तों इस तरह से इंग्रेडिएंट आपको देखने को मिलते हैं इन सभी प्रोडक्ट में।
आगे दोस्तों बात करते हैं सभी प्रोडक्ट के बारे में, क्या न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन क्या होता है इनका, यानी इनमें न्यूट्रिशन क्या-क्या होते हैं, कितने न्यूट्रिशन होते हैं, क्योंकि न्यूट्रिशन ही दोस्तों वो चीज़ होते हैं जो कि आपको एक्चुअली पावर देते हैं, आपकी बॉडी की जो रिक्वायरमेंट होते हैं उसको फुलफिल करने का काम करते हैं। तो दोस्तों पर 100 ग्राम अगर हम न्यूट्रिशन वैल्यू की बात करें पर चीज़ प्रोडक्ट की, तो सबसे पहले दोस्तों अगर हम जानें amul प्लेन प्रोसेस चीज़ के बारे में दोस्तों, तो यहाँ पर न्यूट्रिशन पर 100 ग्राम की दोस्तों अगर हम बात करें तो एनर्जी यहाँ पर होता है 314 किलो कैलोरी, फैट होता है दोस्तों 214 किलो कैलोरी, टोटल फैट होता है दोस्तों ग्राम में 26, सैचुरेटेड फैट होता है 16 ग्राम, कोलेस्ट्रॉल यहाँ पर 70 mg आपको देखने को मिलता है, प्रोटीन आपको 20 ग्राम देखने को मिलता है, सोडियम दोस्तों 1400 मिलीग्राम देखने को मिलता है, कैल्शियम होता है 343 मिलीग्राम, विटामिन ए होता है 51 mcg और उसके अलावा दोस्तों आपको सोर्स देखने को मिलता है विटामिन सी, आयरन और डाइटरी फाइबर का, जो कि बहुत ही कम होता है लेकिन यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें हमारे अदर चीज़ की, यानी कि जो है दोस्तों हमारा फ्लेवर चीज़, तो यहाँ पर अगर हम न्यूट्रिशन वैल्यू की बात करें तो इसमें आपको दोस्तों 250 किलो कैलोरी एनर्जी देखने को मिलता है। प्रोटीन की वैल्यू दोस्तों यहाँ पर रहती है 11 ग्राम, यानी 11 ग्राम दोस्तों प्रोटीन होता है। कार्ब्स होते हैं 2 ग्राम, जिसमें दोस्तों शुगर होता है 0.05 ग्राम, फैट होता है दोस्तों 22 ग्राम, कैल्शियम होता है 315 मिलीग्राम और विटामिन ए होता है 249 यूजी। तो दोस्तों ये इंग्रेडिएंट आपको देखने को मिल जाते हैं इस चीज़ में। अगले चीज़ की दोस्तों बात करें जो कि हमारा मोज़रेला चीज़, तो यहाँ पर दोस्तों न्यूट्रिशन में आपको देखने को मिलते हैं एनर्जी दोस्तों आपको देखने को मिलता है 300 किलो कैलोरी, प्रोटीन आपको 20 ग्राम देखने को मिलता है, कार्बोहाइड्रेट होता है दोस्तों 1 ग्राम, शुगर होता है 0, यहाँ पर शुगर बिल्कुल भी नहीं होता है, फैट होता है 24 ग्राम, जिसमें दोस्तों सैचुरेटेड फैटी एसिड होते हैं 15 gram, mono unsaturated fatty acid होते हैं 7.7 gram, poly unsaturated fatty acid होते हैं दोस्तों 0.7 ग्राम, ट्रांस फैट होता है 0.3, कोलेस्ट्रॉल होता है मिलीग्राम में 65, सोडियम होता है 1215 मिलीग्राम, कैल्शियम होता है 600 मिलीग्राम, फास्फोरस होता है 400 मिलीग्राम और विटामिन ए होता है दोस्तों 342 mcg। तो माइक्रो दोस्तों यहाँ पर ग्राम में देखने को मिल जाता है विटामिन ए। तो दोस्तों ये न्यूट्रिशन वैल्यू आपको देखने को मिल जाता है मोज़रेला चीज़ में। इसके बाद दोस्तों पेरी पेरी चीज़ की दोस्तों अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको न्यूट्रिशन वैल्यू में एनर्जी की अगर हम बात करें तो 250 किलो कैलोरी आपको देखने को मिल जाता है, प्रोटीन होता है 11 ग्राम, कार्ब्स होते हैं 2 ग्राम, उसके अलावा दोस्तों फैट होता है 22 ग्राम, कैल्शियम होता है 315 ग्राम और विटामिन ए आपको देखने को मिल जाता है 249 यूजी। लास्ट में दोस्तों अगर हम बात करें हमारे जो चेडर चीज़ है दोस्तों चीज़, इसमें अगर हम न्यूट्रिशन वैल्यू की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों एनर्जी आपको देखने को मिल जाता है 309 किलो कैलोरी, यानी 309 किलो कैलोरी आपको देखने को मिल जाता है। कोलेस्ट्रॉल दोस्तों होता है 62 mg, प्रोटीन होता है 17 ग्राम, सोडियम होता है 1426 mg, कार्बोहाइड्रेट दोस्तों होते हैं 4 ग्राम, जिसमें शुगर बिल्कुल भी नहीं होता है, कैल्शियम होता है दोस्तों 64 ग्राम, फास्फोरस होता है three one two gram, fat होता है 25, विटामिन ए दोस्तों आपको देखने को मिल जाता है three three ninety five M C G और सैचुरेटेड फैटी एसिड आपको 16 ग्राम यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। वहीं ट्रांस फैट दोस्तों होता है 0.2 ग्राम। तो इस तरह से दोस्तों आपको न्यूट्रिशन वैल्यू भी देखने को मिल जाती है इन सभी प्रोडक्ट्स में। अब क्या बेनिफिट होते हैं दोस्तों चीज़ के, अगर हम बेनिफिट की बात करें तो सबसे पहले दोस्तों अगर हम बात करें प्लेन चीज़ की, प्लेन चीज़ के क्या बेनिफिट होते हैं तो दोस्तों प्लेन चीज़ में आपको बेनिफिट के तौर पर देखने को मिलता है आपकी बोन हेल्थ के लिए दोस्तों ये बहुत अच्छा होता है। आपकी डेंटल हेल्थ यानी ओरली दोस्तों दांतों से संबंधित हेल्थ को बहुत अच्छा रखता है। आपके ब्लड प्रेशर को सर्कुलेट रखता है दोस्तों ये। हेल्दी ब्लड वेसल्स को बनाने का काम करता है, ब्लड वेसल आपके अच्छे बने रहते हैं। आपकी गट हेल्थ को दोस्तों इम्प्रूव करने का काम करता है, साथ ही साथ दोस्तों आपके कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करने का ये काम करता है। इसी तरह दोस्तों अगर हम बात करें फ्लेवर्ड चीज़ की तो दोस्तों इसके भी आपको अपने बेनिफिट देखने को मिल जाते हैं। ऑल्दो सेम बेनिफिट होते हैं, लेकिन दोस्तों ये क्या करता है, कैल्शियम और प्रोटीन का कहीं ना कहीं स्प्रेड आपको प्रोवाइड करता है। उसके अलावा दोस्तों सम एक्सटेंट तक अगर हम बात करें तो vitamin A, B twelve, riboflavin आपको देखने को मिल जाता है। जिंक और फास्फोरस की दोस्तों रिक्वायरमेंट को भी ये पूरा करने का काम करता है। इसके साथ साथ दोस्तों एक अच्छा सोर्स होता है लिनोलेइक एसिड का। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें मोज़रेला चीज़ की दोस्तों तो इसके भी आपको अपने बेनिफिट देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों ये अच्छा सोर्स होता है बायोटिन का, जो कि कहीं ना कहीं एक हिस्सा होता है विटामिन बी सेवन का। दोस्तों विटामिन जो होते हैं वो ज़रूरी होते हैं बालों की मजबूती के लिए, स्किन के लिए और उसके अलावा नेल हेल्थ के लिए। इसके अलावा दोस्तों इसमें आपको पोटेशियम देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों लो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने का काम करता है और हार्ट रिदम को भी दोस्तों आपके नॉर्मल बनाए रखता है। इसके अलावा दोस्तों एक अच्छा वे होता है आपके बोन स्ट्रक्चर को अच्छा करने के लिए, साथ ही साथ दोस्तों आपके टूथ इनेमल को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो ये बेनिफिट दोस्तों आपको मिल जाते हैं इस प्रोडक्ट में। पेरी पेरी चीज़ की दोस्तों अगर हम बात करें तो ये आपके ब्लड शुगर लेवल को मेंटेन करने का काम करता है दोस्तों, आपके हार्ट हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है, आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करने का काम करता है, बॉडी में दोस्तों फ्लूइड का बैलेंस बनाने का काम करता है। साथ ही साथ दोस्तों मैग्नीशियम आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिलता है, तो वो भी आपको बेनिफिट देखने को मिल जाते हैं। लास्ट में दोस्तों बात करते हैं शेडुआ चीज़ की, तो दोस्तों इसके बेनिफिट की अगर हम बात करें तो दोस्तों ये ओरिजिनल शेडुआ चीज़ से बनाया जाता है, ऑथेंटिक टेस्ट होता है इसका, रिच येलो कलर यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों गुडनेस देखने को मिलता है प्योर काउ मिल्क का, क्योंकि काउ मिल्क से दोस्तों इसका मैन्युफैक्चरिंग होता है, काउ मिल्क से दोस्तों इसका मेकिंग होता है। उसके अलावा दोस्तों प्रोटीन, कैल्शियम और मिनरल्स में ये रिच होता है, तो आपकी जो रिक्वायरमेंट होती है प्रोटीन, कैल्शियम और मिनरल्स की दोस्तों उसको पूरा करने का भी ये काम करता है। तो दोस्तों इसको भी आप परचेज़ कर सकते हैं अपने यूज़ के रिक्वायरमेंट के आधार पर या रिक्वायरमेंट के बेसिस पर। लास्ट में दोस्तों बात करते हैं कुछ प्रिकॉशन के बारे में, क्या प्रिकॉशन आपको अपनाने चाहिए इन प्रोडक्ट को परचेज़ करते समय। तो दोस्तों अगर आपको किसी भी तरीके का प्रॉब्लम हो ईटिंग से संबंधित या ईटिंग डिसऑर्डर हो, तो आपको अपने डॉक्टर या जो भी आपके हेल्थ एक्सपर्ट हैं उनसे आपको कंसल्ट ज़रूर करना चाहिए किसी भी प्रोडक्ट को अपनी डाइट में ऐड करने से पहले। इसके अलावा दोस्तों कुछ सर्टेन प्रोडक्ट से एलर्जी भी यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कुछ लोगों को, तो अगर आपको एलर्जी है चीज़ से या डेयरी प्रोडक्ट से तब भी दोस्तों आपको इसे अवॉइड करना चाहिए। उसके अलावा दोस्तों कुछ कॉमन अगर हम सेफ्टी प्रिकॉशन की बात करें तो प्रोडक्ट को परचेज करते समय प्रोडक्ट की पूरी इन्फॉर्मेशन आपको ज़रूर लेनी चाहिए, जैसे कि प्रोडक्ट को कितने समय तक आप यूज़ कर सकते हैं, उसका मैन्युफैक्चरिंग डेट क्या है, एक्सपायरी डेट क्या है, कौन-कौन यूज़ कर सकता है, किस किस एज ग्रुप के लोग यूज़ कर सकते हैं, किस तरह से आपको यूज़ करना है, छोटी-छोटी बातें दोस्तों आपको ज़रूर इंश्योर करनी चाहिए। तो ये दोस्तों कुछ छोटे से प्रिकॉशन आपको अपनाने चाहिए किसी भी प्रोडक्ट को यूज़ करने से पहले या उसे परचेज करते समय। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें हमने बात की टॉप फाइव डिफरेंट चीज़ प्रोडक्ट के बारे में। आशा करते हैं कि दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर दोस्तों ऐसी ही और भी वीडियोस आप देखना चाहते हैं then do subscribe to the channel. Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, जिससे कि दोस्तों आपके दोस्तों को और आपके फैमिली मेम्बर्स को या कलीग्स को भी दोस्तों इस वीडियो के बारे में पता चले और वो भी दोस्तों अपने चीज़ के टेस्ट को चेंज कर सकें। वीडियो में आप सभी अंत तक जुड़े रहे, उसके लिए आप सभी का धन्यवाद।